Hello everyone, I am Neha and welcome back to my channel. I am here with a new topic, so let's begin the topic. आज का हमारा टॉपिक है Hebb's law, बट उससे पहले हम कुछ चीज़ों को जान लेते हैं जो उस रूल्स को या THEORY को समझने में हमें हेल्प करेगा। सबसे पहले हम जान लेते हैं कि न्यूरॉन्स क्या होते हैं। न्यूरॉन्स बेसिकली हमारे ब्रेन में एक वर्किंग यूनिट है जो स्पेशली हमारे इंफॉर्मेशन को एक सेल से दूसरे सेल में ट्रांसफ़र करने के लिए डिज़ाइन की गई है। इस न्यूरॉन्स के थ्रू नर्वस सिस्टम हमारे इंफॉर्मेशन को नर्वस सेल्स और मसल्स और ग्लैंड सेल्स में ट्रांसफ़र करता है। तो ये हमारा न्यूरॉन्स है और इस कुछ इस तरीके से न्यूरॉन्स एक दूसरे से जुड़े रहते हैं और हमारे इंफॉर्मेशन को ट्रांसफ़र करते रहते हैं। सेकंड है synapse. अब synapse क्या होता है, जो दो न्यूरॉन्स के बीच में ये जो प्रोसेसिंग होती है, जब ये न्यूरॉन्स इधर से फायर करता है इंफॉर्मेशन को, तो ये फायरिंग जो होती है बहुत तेज़ी से होती है, जिसकी वजह से ये इंफॉर्मेशन दूसरे सेल में आ, जाती है, जो हमारे अदर सेल्स में जाकर ट्रांसफ़र होती है और वो हमारे लॉन्ग टर्म मेमोरी में क्रिएट होती है। तो ये जो बीच का पोर्शन होता है ना, ये प्रोसेस, ये हमारा synapse कहलाता है। न्यूरल जंक्शन, जो एक दो न्यूरॉन्स के बीच में एक इलेक्ट्रिक नर्व इम्पल्सेस है, जिसके थ्रू हमारी मेमोरी एक न्यूरॉन से दूसरे न्यूरॉन्स में ट्रांसफ़र होती है। सेप्ट है सेकंड है postsynaptic neurons और प्री सिनेप्टिक न्यूरॉन्स क्या होता है। प्री सिनेप्टिक और postsynaptic neurons ये होती है, जैसे कि मैंने पीछे भी बताया कि जब एक न्यूरॉन से दूसरे न्यूरॉन्स में ट्रांसफ़र होती है तो वही प्रोसेस जो है पोस्ट सिनेप्टिक और प्री सिनेप्टिक में आता है। जैसे प्री सिनेप्टिक वो एरिया होता है जहाँ से इंफॉर्मेशन हमारी फायर होती है, एक तरीके यहाँ से इंफॉर्मेशन हमारी फायर हुई तो ये हमारा पोस्ट सिनेप्टिक न्यूरॉन्स हो गया। और जब जब यहाँ पर हमारी कन्वर्ट होके फायर होके जब हमारी इंफॉर्मेशन दूसरे न्यूरॉन्स में आती है तो ये postsynaptic neurons कहलाता है। अब आते हैं Hebb's law. Hebb's law, Donald Hebb ने एक बुक लिखी थी 1949 में, जिसमें द ऑर्गेनाइजेशन ऑफ बिहेवियर, उसी बुक में उन्होंने Hebb's law को THEORY दी थी, जिस जिसको Hebbian learning, Hebbian theory, Hebb's rule, Hebb's postulate और सेल असेंबली THEORY के नाम से भी जाना जाता है। इस THEORY में जैसे मैंने पहले बता दिया कि प्री सिनेप्टिक से पोस्ट सिनेप्टिक सेल्स में हमारी जो इंफॉर्मेशन है वो ट्रांसफ़र होती है और फिर ये जो इंफॉर्मेशन है वो रिपीट होती रहती है हमारे सेल्स में और वो न्यूरॉन्स हमारे लर्निंग प्रोसेस को explain synaptic plastic the adapt adopt करती है ब्रेन न्यूरॉन से ड्यूरिंग लर्निंग प्रोसेस। ये Hebb's law है। इस Hebbian learning रूल जिसको मैंने बता दिया अभी कि जब एक सेल मीन्स ए से हमारी ए से इंफॉर्मेशन बी में ट्रांसफ़र होती है बहुत तेज़ी से, जिससे वो ए इतना तेज़ी से इंक्रीज़ करता है इंफॉर्मेशन को और बी में कि वो इंफॉर्मेशन यहाँ पे ट्रांसफ़र होती है। बट ये ज़रूरी नहीं है कि अगर ये इंफॉर्मेशन बी में ट्रांसफ़र हो गई तो वो उसी टाइम पे दूसरे सेल में ट्रांसफ़र होगी, इसका मतलब ये नहीं है, उसको भी कुछ टाइम लगता है। उस प्रोसेस के लिए हम नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे लॉन्ग टर्म पोटेंशियल में। इसका एक एग्जांपल है कि जब इंफॉर्मेशन एक सेल से दूसरे सेल में इंक्रीज़ होती है या ट्रांसफ़र होती है तो वो हमारे कॉन्शियस माइंड में रहती है। अगर हम कोई चीज़ सीखते हैं वो इन्फॉर्मेशन हमारे माइंड में रहती है और जब हम किसी काम को करते हैं, जैसे एक एग्जांपल है गाड़ी चलाना, तो हमारे जब अनकॉन्शियस माइंड में वो मेमोरी रहती है तो हमें ये पता रहता है कि हमें कार को कैसे चलाना है, किस किस तरफ हमें टर्न करना है, किस सिग्नल पे रुकना है। तो ये हमारे कॉन्शियस माइंड में न्यूरॉन्स वर्क करते हैं जिसके थ्रू हम इन काम को करते हैं। तो ये बहुत ही सिंपल लैंग्वेज में था hebb's theory. इसको और भी डिटेल्स में हम पढ़ेंगे लॉन्ग टर्म पोटेंशियल में। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा, सब्सक्राइब भी कीजिएगा और नई वीडियो को देखने के लिए आ, देखते रहिएगा और घर पे रहिए, सुरक्षित रहिए, सीखते रहिए। Thanks for watching.